चिराग पासवान के मन में क्या चल रहा है, इस वक्त यह सबसे बड़ा सवाल है। बिहार के राजनीतिक गलियारों में चिराग इन दिनों काफी चर्चा में है। वैशाली में विशाल जनसभा के बाद वह फिर से सुर्खियों में आ गए हैं। दरअसल लोकसभा चुनाव में लोजपा को लेकर असमंजस है। संभव है कि अंदर अंदर बातें तय हो गई हों, मगर अभी से कुछ भी स्पष्ट नहीं हुआ है। पिछले दो लोकसभा चुनाव से लगातार NDA का हिस्सा रहे लोजपा के विभाजन के बाद चिराग पासवान पर NDA से लेकर इंडिया गठबंधन की नजर है। अब तक खुलकर प्रधानमंत्री के पक्ष में बोलने वाले चिराग पासवान थोड़ी कूटनीति की भाषा बोल रहे हैं। पीएम के औरंगाबाद के सभा में पशुपति पारस और प्रिंस को मंच पर जगह मिली, वहां चिराग नहीं दिखे। चाचा पारस से उनका 36 का संबंध जग जाहिर है। वैशाली लोकसभा क्षेत्र के साहिबगंज की सभा में भी चिराग ने पत्ते नहीं खोले। वह किस गठबंधन में जाएंगे यह स्पष्ट नहीं है। वह किस गठबंधन में जाएंगे यह स्पष्ट नहीं किया। सभा में गए पार्टी कार्यकर्ताओं से लेकर NDA और इंडिया के नेता असमंजस में हैं। वैशाली सांसद वीणा देवी मान रही हैं कि पांच सीट पर बात NDA में तय है, मगर अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। उनका स्पष्ट रूप से कुछ नहीं बोलना दोनों गठबंधन के नेताओं और कार्यकर्ताओं की बेचैनी को बढ़ाए हुए है।